छठा भाव, छठा भाव ऋण है, कर्ज है। अब यह कर्ज होने के कारण, यह कर्ज होने के कारण यदि छठे भाव का स्वामी पांचवें में चला गया तो वो क्या कह रहा है, कर्ज लेके आपको पढ़ना होगा, नहीं तो आपके पढ़ाई में समस्या आएगी। कर्ज कहाँ गया? पांचवें भाव में गया। अब कर्ज चौथे में गया। अब ये कह रहा है कि भाई कर्ज लेके घर बनाओ, नहीं नहीं तो ठीक है, कोई बात नहीं है, हम तुम्हें कोर्ट केस दे देंगे, हम तुम्हें बीमारियां दे देंगे, क्योंकि ये सारा छठा भाव ही है। तो दोनों में से क्या चाहिए वो तुम खुद डिसाइड कर लो, कर्ज लेके घर बनाना है या फिर रोग चाहिए। शत्रु है, छठा भाव क्या है? शत्रु भी है। छठा भाव रोग है। ये तीन जो है वो इस घर के प्रमुख कारक हैं, प्रमुख रूप से तीन कारक हैं, क्योंकि कहते क्या है, रोग, ऋण और शत्रु। रोग को देता है, ऋण को देता है और शत्रु को देता है। जब हम शत्रु की बात कर रहे हैं तो आप शत्रु में बोलेंगे कि भाई हमें जो मारने वाला था वो शत्रु था, जिससे हमें झगड़े हो रहे हैं वो शत्रु है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। छठा भाव हमारे उन शत्रुओं को दर्शाता है जो हमारे अंदर हैं। ठीक है, छठा भाव उन शत्रुओं को दर्शाता है जो हमारे अंदर हैं। हमारे अंदर कौन है? काम है, क्रोध है, लोभ है, मोह है, मद है और मत्सर्य है। काम क्या है? आपकी कामनाएं हैं। आपकी कामना ही आपकी शत्रु है। आप किसी चीज की कामना करते हो, जैसे आपने किसी अपने बड़े भाई से कामना की कि बड़ा भाई जो है मुझे थोड़ा धन दे देगा, थोड़े पैसे दे देगा, आप उनसे मांग रहे हो, वो कह दिए हम नहीं देंगे, तो वो तो आपके शत्रु बन गए। फिर काम, आपकी कामनाएं आपकी शत्रु है। लोभ, आपका लालच आप शत्रु है। क्रोध, आपका क्रोध आपका शत्रु है। जैसे कोई व्यक्ति आपसे बोल रहा हो कि भाई तुम बहुत बड़े पापी हो, आप उसे मुस्कुरा कर कहिए कि हाँ मैं बहुत बड़ा पापी हूँ, तो वो क्या हो गया?
आप अपने क्रोध को वहां पे कंट्रोल कर लिए, लेकिन वो जैसे बोला कि भाई आप पापी हो, तो आपके यहाँ मैं पापी हूं, मैं बताऊं तुम्हें मैं क्या हूं, तो वो फिर क्या हो जाएगा, तो फिर आपकी क्रोध जागृत हो जाएगी और नेगेटिव फॉर्म में आपका छठा भाव जागृत हो गया। इसलिए छठा भाव कंपटीशन है। कंपटीशन दो प्रकार से होता है। एक कंपटीशन हम लोग करते हैं अपने जीवन में कि भाई हमें कुछ तैयारियां करनी है, कुछ उन्नति की ओर बढ़ना है, नौकरी करनी है। एक होता है हमारे आसपास कंपटीशन चलता है, वो मुझसे, हम मुझसे कम क्यों हैं, हम ऐसे क्यों हैं, हम वैसे क्यों हैं। इसी कंपटीशन में एक दोष का जन्म होता है जो है दिखावा, और यह दोष पूरे जीवन को बर्बाद कर देता है। तो ये क्या है? छठा भाव है। छठा भाव आपकी वासना है। वासना को आप कहेंगे नहीं आठवां भाव है, नहीं सातवां, नहीं, छठा भाव आपकी वासना है। आपकी आसक्ति किसमें है? वासना को यदि हम कहें तो आसक्ति आपकी किन चीजों में है, वो छठा भाव आपको बता रहा है। आप आसक्त किन चीजों में है, आपकी वासना किन चीजों में है, वो छठा भाव बता रहा है। आपकी इच्छा को ये छठा भाव बताता है। इच्छा की पूर्ति छठे से छठा 11वां करता है, लेकिन आपकी इच्छा को ये छठा बता रहा है कि भाई इस व्यक्ति की इच्छाएं क्या हैं, क्या करना चाहता है। आपका अभिमान, आपका अहंकार छठा भाव है। अभिमान भी छठा भाव है, अहंकार भी छठा भाव है। अभिमान स्वाभिमान में थोड़ा सा सिर्फ डिफरेंस है, थोड़ा सा अंतर है दोनों में। क्या अंतर है? जो अभिमान है, वो कहता है कि जैसे आप किसी के घर गए और उसने आपको बैठने को नहीं कहा, ठीक है, तो आपने क्या किया, आपका क्या हो गया, स्वाभिमान को ठेस पहुंच गई, आपके स्वाभिमान को ठेस पहुंची कि हाँ भाई ऐसा था। फिर वहां एक अभिमान आता है, वो अभिमान क्या आता है, आपको स्वाभिमान को ठेस पहुंचा, आप वहां कोई रिएक्ट नहीं करके आप चले आए, लेकिन वहां एक अभिमान जागृत होगा तो क्या करेगा, मुझे बैठने को नहीं कहा, वो जानता नहीं मैं कौन हूं, अब ऐसी स्थिति बन जाएगी तो वहां क्या होगा, अभिमान जागृत हो जाएगा। अभिमान क्या है? छठा भाव है। आपका अहंकार, जो एक शब्द हम लोग बोलते हैं अहम, अहम जो शब्द है वो संस्कृत का शब्द है। अहम अर्थात मैं, यह जो मैं है ना वो आपका अहंकार है। मैं ही करूंगा, मैं ही करता हूं। घर में भी लोग बोलते हैं जो करना है कर लो, मैं चला जाऊंगा ना, तो देखेंगे कौन क्या करेगा। तो ये मैं क्या है, आपका स्वयं का अहंकार है। वो कौन है? वो छठा भाव है। जो मैं मैं करता है वो छठा भाव है। यह प्रतियोगिता या हम कहें कंपटीशन को भी दर्शाता है। आप किन चीजों में कंपटीशन करेंगे या कंपटीशन में आप पास हो पाएंगे या नहीं, वो भी आपका छठा भाव बता रहा है। खेल छठा भाव है क्योंकि खेल में ही कंपटीशन होता है। कोर्ट केस छठा भाव है। सेवा छठा भाव है। सेवा अर्थात नौकरी भी और सेवा अर्थात सर्विस भी। आप किसी को वॉलंटियर कर रहे हैं वो भी छठा भाव है, आप जो नौकरी कर रहे हैं वो भी छठा भाव है। वकील, क्योंकि यहाँ कोर्ट आ रहा है तो वकील भी छठा भाव है। अब यहाँ रोग आ रहा है, डिजीज आ रहे हैं, तो छठा भाव क्या होगा? चिकित्सक हो गया, डॉक्टर छठा भाव है। डॉक्टर क्या करता है? आपकी सेवा ही करता है ना। छठा भाव क्या है? लोन है, रोग, ऋण और शत्रु है। अब ऋण आपने लिया वो छठा भाव है। अब जो ऋण आपको दे रहा है वो भी छठा भाव है। फाइनेंसर भी छठा भाव है। जो हमारी दिनचर्या होती है, जो हमारा डेली का रूटीन होता है, वो छठा भाव है। जो हम डाइट लेते हैं, जो हम आहार लेते हैं, छठा भाव हमारे भोजन को बताएगा। माफ कीजिएगा, दूसरा भाव हमारे भोजन को बताएगा, छठा भाव हमारे आहार को बताता है कि आहार हम क्या लेंगे, किन चीजों को ग्रहण करेंगे, वो छठा भाव बताएगा। छठा भाव व्यायाम है, एक्सरसाइज है।
इसीलिए कहा जाता है कि छठा भाव खराब है तो आप एक्सरसाइज कीजिए, व्यायाम कीजिए, डाइट आहार जो है वो आपका बिल्कुल स्वच्छ स्वच्छ होना चाहिए। अब छठे भाव में तीन ग्रह जो हैं वो अच्छे माने जाते हैं। तीन ग्रह अच्छे माने जाते हैं। अच्छे माने जाने का मतलब यह है कि ये तीन ग्रह यदि आपके छठे भाव में बैठ गए हैं तो आपके अंदर ये छह प्रकार के अवगुण नहीं होंगे। काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर्य जो है वो अवगुण आपके अंदर नहीं होंगे। अब वो कौन कौन से हैं? वो सूर्य है, चंद्रमा है और गुरु है। सूर्य, चंद्रमा और गुरु। क्यों? क्योंकि सूर्य, चंद्रमा और गुरु सात्विक प्लानिट है, सत्व है इसमें। अब सत्यवादी कुछ छल करेगा, झूठ बोलेगा, कामना इसमें उसमें आएगी, क्रोध उसमें आएगा, नहीं आएगा। लेकिन अब सूर्य छठे में बैठ गए हैं, शनि ठीक सामने 12वें में बैठ गया है, अब शनि की दृष्टि जा रही है। अब वहां आप प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि भैया तो व्यक्ति सत्यवादी होगा, तो कहेगा बहुत बड़ा झूठा है, सिर्फ झूठ ही बोलता है। छठे भाव में यदि सूर्य बैठा हो तो उसे ढोल कहते हैं, तो वो बजता रहता है। उसे कोई बातें आप बता दीजिए, वो जितना पूरा आपका समाज है ना, पूरे समाज में जाके बोलेगा। छठे भाव में जो ग्रह स्थित होते हैं उस ग्रह के जो शरीर के अंग हैं, शरीर के अंग जैसे सूर्य की हड्डी है, हृदय है, मंगल रक्त है, मांसपेशियां हैं, उस शरीर के अंग में आपको कष्ट होते हैं। अर्थात यह संकेत करता है छठा भाव कि आपके छठे भाव में जो भी ग्रह बैठा है उस ग्रह का जो अंग है उस अंग से संबंधित आपके शरीर में आपको कष्ट देखने को मिलेंगे, रोग देखने को मिलेगा, जिसके कारण आपको शारीरिक कष्ट होगा।
यह भाव आपकी दूसरे से दुश्मनी के बारे में भी बताता है। आपका किसी से दुश्मनी है क्या है, वह भी यह भाव आपको बताएगा। जैसे छठे भाव मंगल है तो यह क्या करेगा, आपके शत्रु को बनाएगा, क्योंकि मंगल स्वयं शत्रु का कारक है। आपके शत्रु स्वयं बन जाएंगे, आपको कुछ करने की आवश्यकता भी नहीं है। ठीक है। अब छठे में सूर्य चला जाए तो आपके शत्रु बनेंगे, लेकिन कब बनेंगे? सूर्य क्या है, आपका फेम है, प्रसिद्धि आपकी सूर्य है। तो जब आप प्रसिद्ध हो जाएंगे तो आपके शत्रु बन जाएंगे। आपकी जैसे जैसे प्रसिद्धि बढ़ेगी वैसे वैसे आपके शत्रु बनते चले जाएंगे। तो आप अपने जीवन में जो रोजमर्रा के काम कर रहे हैं उसके अंदर ही आपके शत्रु भी आते हैं, आपके मित्र भी आते हैं। और जो रोजमर्रा का हमारा काम है, जो दैनिक कार्य है, उसे भी कौन छठा भाव ही रिप्रेजेंट करता है। तो छठे भाव का स्वामी जहां भी जाएगा आपके कुंडली में, छठे भाव संबंधित जितनी चीजें हैं उन सभी को लेकर दौड़ जाएगा आपके उस घर में। जैसे चौथे भाव का स्वामी छठे में आया तो वो कह रहा है कि भाई कर्ज लेके घर बनाओ, कर्ज लेके घर बनाओ। वैसे ही छठे का स्वामी यदि चौथे में चला जाएगा तो भी आएगा, कहेगा कर्ज लेके घर बनाओ। क्यों? क्योंकि यदि आप कर्ज लेकर घर नहीं बनाते हैं तो आपके घर में क्या होगा, लिटिगेशन आएगा, कोर्ट कचहरी की समस्या आ जाएगी, आप बीमार रहना शुरू हो जाएंगे। क्योंकि चिकित्सालय, चिकित्सक क्या है, छठा भाव है। वो कहाँ गया, आपके घर में। बार बार डॉक्टर आपके घर में आएंगे, बार बार वकील आपके घर में आएगा, क्योंकि छठा भाव चौथे में गया है। वैसे ही छठे भाव का स्वामी यदि लग्न में चला जाए, प्रथम भाव में चला जाए, तो वो क्या दे रहा है बताइए आप लोग हमें।
रोक देगा।
रोग देगा। डिजीज कहाँ गई? आपके पास। कर्ज कहाँ गया? आपके पास। लोन कहाँ गया? आपके पास। लेकिन यहाँ पे एक चीज देखने वाली बात है, क्या है? यदि यह व्यक्ति किसी सर्विस में हो, किसी नौकरी में हो, तो क्या इसे डिजीज होगी? नहीं होगी। यह व्यक्ति अपने डेली रूटीन को फॉलो कर रहा है, अपने डाइट को बहुत अच्छे से ले रहा है, क्योंकि डाइट भी है छठा भाव, उसकी कुछ पॉजिटिव भी चीजें तो हैं। तो यदि उन पॉजिटिव जो चीजें हैं उसे वो अपने अंदर ग्रहण कर लिया है, उन चीजों को वो लेके चल रहा है अपने जीवन में, तो क्या उसे समस्या ये आएगी? बिल्कुल नहीं आएगी, बिल्कुल ही समस्या सारी नहीं आएगी। ना उसे रोग होगा, ना कोर्ट केस होगा, कुछ नहीं होगा उसे। वैसे ही आपका जो दूसरा भाव है, दूसरे भाव में यदि छठे भाव के स्वामी जाते हैं तो आपके परिवार के पास क्या जाएगा? कोर्ट केस चला गया, लोन चला गया। आप लोन किस लिए लेंगे? जैसे प्रथम भाव में गया तो लोन आपने क्यों लिया? लोन आपने स्वयं के लिए लिया, ठीक है। अब दूसरे में गया तो वो क्या बता रहा है, लोन आप क्यों लिए? लोन आप लिए हैं अपने परिवार के लिए। क्यों? क्योंकि रोग भी है। लोन व्यक्ति क्यों लेता है? रोग के कारण लेता है, या तो कोर्ट केस के कारण लेता है। कर्जे क्यों लेता है व्यक्ति? इन सब कारण। तो घर में रोग आया या कोर्ट केस वगैरह आया, इनके कारण ही आपने लोन लिया। दूसरा भाव धन है, तो धन के कारण आप लोन लेंगे। जैसे जब हम लोग वास्तु में बात कर रहे थे तो वास्तु में एक डायरेक्शन के बारे में हमने बताया था, एक एंट्रेंस के बारे में बताया था कि यह जो एंट्रेंस है, वो सदैव ऐसे व्यक्ति के अकाउंट पे पैसा होता ही होता है। लेकिन उसकी दूसरी यह कंडीशन है कि व्यक्ति नहीं पैसा होने पे वो लोन लेके पैसा रखता है। वो लोन लेके पैसा कौन रखेगा? कुंडली से देखें हम तो छठे का स्वामी जिसके दूसरे में गया है वो लोन लेके पैसा रखेगा? निश्चित रखेगा, निश्चित ही लोन लेके वो पैसा रखेगा।
छठा भाव का स्वामी यदि तीसरे में जाता है तो क्या देगा आपको? आपके अट्रैक्शन में कौन गया? आपकी मेमोरी में कौन गया? आपकी शिक्षा में कौन गया? आप शिक्षा की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो तीसरे से तीसरा पांचवा होता है। चेतन मन अवचेतन मन, तो आपकी मेंटल डेवलपमेंट जो है वो तीसरा भाव है। तो आपके मेंटल डेवलपमेंट में कौन गया? आपका शत्रु गया। आप अपने शत्रु से अट्रैक्ट होंगे। आप बार बार सोचेंगे थोड़ा हम कर्ज ले लेते हैं, या कर्ज कौन लेगा? दूसरे में गया तो आपका परिवार कर्ज लेगा, तीसरे में गया तो आपका छोटा भाई आपकी छोटी बहन कर्ज लेगी। आपके छोटे भाई या छोटे बहन के शत्रु होंगे। डिजीज आपके छोटे भाई बहन को हो सकती है। कुछ पॉजिटिव चीजें हैं कि आपके छोटे भाई बहन को नौकरी होगी। अब वो अट्रैक्शन में गया है आपके कुंडली के अंतर्गत, तो आपके बारे में हम विचार करें तो आप अट्रैक्ट कहाँ होंगे? आप में काम, क्रोध, लोभ, मोह सब होगा। क्यों? 6 के 6 अवगुण कहाँ गए? आपके पास चले गए। आप में वासना भी होगी, आप में क्रोध भी होगा, आप में काम भी होगा, ये सारी चीजें होंगी। 3, 7, 11 क्या है? कामना है। अब काम कहाँ गया? कामना के पास गया। आपकी कामनाएं और बढ़ जाएगी। पहले तो था ये वो चाहिए, अब तो है कि भाई मुकेश अंबानी का मुझे घर चाहिए। वो उचित तरीके से हो या अनुचित तरीके से हो। क्यों? क्योंकि छठे भाव का स्वामी वहां गया है, शत्रु का स्वामी गया है वहां। क्या उचित अनुचित का विचार नहीं करता। आप जिन चीजों के पीछे अट्रैक्ट हो जाते हैं, क्या उसमें आप विचार करते हैं उचित या अनुचित का? बताइए हमें। विचार करते हैं कि क्या अनुचित है या क्या उचित है? जी, वहां विचार हम नहीं करते हैं कि भाई क्या उचित है या क्या अनुचित है। हम बिल्कुल वहां सीधा कि भाई यह मुझे चाहिए, इसके पीछे हम अट्रैक्ट हो गए हैं, तो बात खत्म है। और उसमें उचित क्या है अनुचित क्या है उससे कोई मतलब नहीं है।
आपका जो मेंटल डेवलपमेंट है ना, वो आपके शत्रु के अनुसार होगा, या हम कहें आपके ननिहाल के अनुसार होगा। इसमें दो चीजें हैं, या तो छठे भाव का स्वामी वहां चला जाए, या छठे भाव का स्वामी देख रहा हो, या तीसरे भाव का स्वामी स्वयं छठे में आ जाए। ये तीनों में अप्लाई होगा। चौथे भाव पे भी हम बात कर ही रहे थे कि चौथा भाव जो है वो आपका स्वयं का घर है। तो घर में रोग आ गया, घर में ऋण आ गया, घर में शत्रु आ गया। पांचवा भाव आपकी शिक्षा है। आप कैसी शिक्षा लेंगे, थोड़ा इसे आप लोग स्वयं एक्सप्लेन कीजिए। छठे भाव का स्वामी पांचवें में, बताइए। क्या सभी लोग क्लास में अवेलेबल हैं या सिर्फ ऐसे ही?
नहीं सर।
गुरु जी वो मतलब चिकित्सक वाली भी शिक्षा ले सकता है या कोई
कर्ज के द्वारा भी पढ़ सकता है वो।
सेवा वाली शिक्षा। आपने पूछा वो कैसी शिक्षा ले सकता है, तो वो मतलब डिफेंस वाली, सेना वाली, मेरे हिसाब से जैसा आप।
छठा भाव प्रारव्ध है, छठा भाव आपका प्रारव्ध है, तो उसके प्रारव्ध में, या हम कहें तो प्रारव्ध अर्थात भाग्य, तो उसके प्रारव्ध में जो है वो उसे ग्रहण कर सकता है। वो चिकित्सा संबंधित शिक्षा ग्रहण कर सकता है, वो वकील संबंधित शिक्षा ग्रहण कर सकता है, इन सभी शिक्षाओं को लेगा। लेकिन इन सभी शिक्षाओं को लेने में उसे कष्ट भी आएंगे, कष्ट भी आएंगे। कष्ट अर्थात उसे समस्या होगी इन शिक्षाओं को लेने में। और वो समस्या कब दूर होगी? लोन लेके पढ़ाई कर ले, लोन लेके पढ़ाई कर ले, उसकी शिक्षा दूर हो जाएगी। उसकी शिक्षा में जो कष्ट आ रही है वो दूर हो जाएगी। नहीं तो शिक्षा में क्या होगा, बार बार ब्रेक आएगा। छठे भाव का स्वामी छठे में चला जाए तो ये बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी बात है। क्यों? क्योंकि मारक ग्रह जिस पे हमने बात की थी बहुत क्लास पहले ही, जहां जाए, जहां देखे, जहां बैठे, उस घर की हानि करे। योग कारक जहां जाए, जहां बैठे, जहां देखे, उस घर की वृद्धि करे। तो छठे भाव का स्वामी छठे में गया, अब उस छठे की हानि करेगा। अब छठे की हानि क्या करेगा? आपके शत्रु, आपके कर्ज की हानि करेगा। वो अच्छा है आपके लिए, कर्ज कोई नहीं चाहता है कि हम कर्ज लेकर चलें। छठे का स्वामी छठे में ही जाता है तो ये सर्वश्रेष्ठ है, आपके लिए बहुत अच्छा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। वो ऐसे हम यह भी कह सकते हैं वो स्व क्षेत्रीय या मूल त्रिकोण में गया है, अपनी राशि में ही गया है, ठीक है। छठे का स्वामी सातवें में आपको बहुत समस्या देगा। वो क्यों देगा? कोर्ट केस, रोग, ऋण, शत्रु कहाँ चले गए? सातवें भाव में चले गए। ये सभी कहाँ चले गए? सातवें भाव में चले गए। अब व्यक्ति जैसे ही विवाह करेगा, विवाह के बाद कोर्ट केस आ जाएगा, विवाह के बाद कोर्ट केस आ जाएगा। या छठे भाव का स्वामी लग्न में बैठा है, वहां से भी देख रहा है, तो कोर्ट केस आ जाएगा। दाम्पत्य जीवन में कोर्ट केस आ जाएगा। लेकिन कब आएगा, कैसे आएगा? वो लग्न से यदि देख रहा है बैठ के, तो इस व्यक्ति के खुद के कारण आएगा। इस स्थिति के अंतर्गत कोर्ट केस, रोग, ऋण, शत्रु, ये सारी चीजें आएंगी। क्यों आएगा? दोनों आप आपस में कंपटीशन करेंगे, मैं अच्छा तो मैं अच्छा, इस कारण समस्या आएगी। अब जब पार्टनरशिप करेगा तो उसमें समस्या आ जाएगी, बिजनेस करेगा तो उसमें समस्या आ जाएगी, और कोर्ट के संबंधित, रोग संबंधित समस्या देखने को मिलेगी। इसके लिए आप लोग उपाय क्या देंगे? बिजनेस करना है, हाँ ठीक है करो, लोन ले लो, लोन ले करो, बिजनेस चल जाएगा। शादी करना है, हाँ ठीक है करो, कुछ कर्ज ले लो तो करो, वो आपके लिए वो ठीक रहेगा। जीवन में कुछ कर्ज लिए चलते रहोगे, दाम्पत्य जीवन ठीक चलता रहेगा, दाम्पत्य जीवन में कोई समस्या नहीं आएगी। नहीं तो भाई जैसे ही कर्ज को भर दिए, या क्या होगा, चौथे से चौथा या सातवां। यदि आप विदेश में या घर से दूर कोई घर में रह रहे हैं, वहां पीड़ा आ जाएगी, वहां कष्ट हो जाएगा। अब आप कहोगे भाई इस घर में जैसे आते हैं तो कोर्ट केस आ जाता है, रोग आ जाता है, और जैसे ही दूसरे वाले घर में अपने घर में चले जाते हैं, वहां जहाँ जन्म स्थान है वहां कोई समस्या नहीं होती है। तो आप वास्तु के पीछे भाग जाएंगे फिर कि इसका जो वास्तु है वो गड़बड़ है, वास्तु दोष इसमें है, ऐसा है वैसा है। लेकिन वहां समस्या क्या है, चौथे से चौथा सातवां, और उसमें छठे का स्वामी सातवां, छठे का स्वामी सातवें में गया है। तो आप उस घर को यदि कर्ज लेकर बनाते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा है, वहां कोई समस्या नहीं देगा। तो पहले के युग के अंतर्गत कर्ज है वो अच्छा नहीं माना जाता है, आज भी अच्छा कर्ज नहीं माना जाता है, लेकिन आज के दौर में कर्ज लेना एक फैशन बन गया है कि भाई कर्ज लेना है, हाँ ठीक है, फाइनेंस पे कर लेते हैं, फाइनेंस पे वो कर लेते हैं, फाइनेंस पे ऐसा कर लेते हैं, वैसा कर लेते हैं। अब छठे का स्वामी चौथे में गया है और उसमें व्यक्ति ने किस कोई गाड़ी खरीद ली और फाइनेंस पे नहीं, ऐसे ही खरीद लिया। वो जैसे ही घर में गाड़ी लगेगी ना, कोई स्क्रैच मार के चला जाएगा, झगड़े हो जाएंगे। देखिए सबसे ज्यादा कहाँ होगा, छठे भाव का स्वामी मंगल हो और चौथे में जाके बैठ गया हो। तो सातवें भाव के अंतर्गत जो सातवां भाव है हमारा, सातवें भाव में यदि छठे भाव के स्वामी जाते हैं तो इन सब चीजों को वो दे रहे हैं। तो उसके लिए ऑप्शन यही है कि या तो योगा करे, एक्सरसाइज करे, दोनों पति पत्नी दोनों एक साथ एक्सरसाइज करें, डेली रूटीन मेंटेन करे, योगा करे या किसी सर्विस को करे। अब यहाँ भी फॉर्म और फॉर्मूला दोनों को लेके चलना है। जैसे छठे भाव का स्वामी सातवें में आया है और जो छठे भाव का स्वामी है वो बृहस्पति है, वो सातवें में आया है, ठीक है। अब यह कह रहा है कि भाई आपके दाम्पत्य जीवन में, आपके बिजनेस में कोर्ट केस आएगा, ये सारी चीजें आएंगी। अब उस किस फॉर्म में आएगा, या हम कहें तो उसे कैसे ठीक करना है, यूटिलाइजेशन को यहाँ हम कैसे लेंगे। गुरु आया है, एक्सरसाइज कहाँ करना है, एक्सरसाइज कहाँ करना है, मंदिर के आसपास।
वॉलेंटियर कहाँ करना है, सेवा कहाँ देनी है, मंदिर में देनी है। यदि वहां बुध छठे का स्वामी होकर सातवें में आ गया तो